प्रिय विद्यार्थियों, हमने पहले वाले चैप्टर में ईथर के नॉमेनक्लेचर, उनके प्रकार, उनके बारे में जनरल इंट्रोडक्शन पढ़ा था। आज हम ईथर का मेथड ऑफ प्रिपरेशन के बारे में, उसके बनाने की विधियों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले अल्कोहल के डिहाइड्रेशन से यह बनाया जा सकता है। मतलब यदि हम अल्कोहल में से एक मोल ऑफ वाटर निकाल दें तो ईथर प्राप्त होता है। इसके लिए हम अधिक तापक्रम पर H2SO4 के साथ रिएक्शन कराते हैं। सर्वप्रथम अम्लीय माध्यम में इथेनॉल में H ion जुड़कर OH2 group बनाता है, जो आसानी से इससे अलग हो जाता है और हमें CH3CH2 alkyl group प्राप्त होता है। यह एल्काइल ग्रुप जब पुनः इथेनॉल से रिएक्शन करता है तो एक कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाता है और इसमें से प्रोटॉन त्याग कर यह एल्को, एल्कोहल से ईथर प्राप्त होता है। इस विधि में हम यदि अधिक टेम्परेचर को आगे और रिएक्शन करें तो हमें प्रोडक्ट के रूप में एल्कीन प्राप्त हो जाता है। अतः इस अभिक्रिया में हमें टेम्परेचर का विशेष ध्यान रखना होता है। यहाँ एक बात मुख्यतः यह देखने की है कि यह अभिक्रिया में यदि हम एल्यूमिनियम ऑक्साइड Al2O3 की 250 सेंटीग्रेड पर काम करें, अभिक्रिया करें, तो भी हमें ईथर प्राप्त होता है। लेकिन यदि हम सेकेंडरी और टर्शरी अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करते हैं तो हमें मुख्य रूप से एल्कीन ही प्राप्त होता है। अतः प्राइमरी अल्कोहल से ही हमें ईथर प्राप्त होता है। दूसरी अभिक्रिया में हम एल्काइल हैलाइड से प्राप्त करते हैं। इसमें हम एल्काइल हैलाइड की सिल्वर ऑक्साइड Ag2O के साथ गर्म करते हैं और ईथर प्राप्त हो जाता है। तीसरी अभिक्रिया मुख्यतः एक प्रमुख अभिक्रिया है जिसको हम विलियमसन ईथर सिंथेसिस कहते हैं। इस अभिक्रिया के अंदर हम प्राप्त कर देखते हैं कि इथेनॉल की सोडियम से रिएक्शन कराने के ऊपर सोडियम इथॉक्साइड प्राप्त होता है। यह अभिक्रिया SN2 mechanism से समझाई जा सकती है। सोडियम इथॉक्साइड की जब हम एल्काइल हैलाइड से रिएक्शन करते हैं तो हमें ईथर प्राप्त होता है। इसके रिजल्ट अच्छे प्राप्त करने के लिए हमें प्राइमरी अल्कोहल का ही उपयोग में लाना पड़ता है। यदि हम टर्शरी एल्काइल हैलाइड्स काम में लेते हैं तो हमें मुख्यतः एल्कीन प्राप्त होता है। यदि हमें एराइल ग्रुप का ईथर चाहिए तो हमें फिनॉल की सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराने पर सोडियम फिनॉक्साइड प्राप्त करते हैं, जिसकी पुनः एल्काइल हैलाइड से रिएक्शन कराने पर हमको एल्काइल फिनाइल ईथर प्राप्त हो जाता है। यहाँ पर यह देखने की है कि पहले हमको एलिमिनेशन रिएक्शन का भी हम प्रक्रिया को पाते हैं। इस प्रक्रिया के अंदर एक एल्काइल हैलाइड से हम एलिमिनेट करा के उसको प्राप्त कर लेते हैं। चौथे नंबर की अभिक्रिया में हम एक देखते हैं कि यदि हम फिनाइल ग्रुप की एसिटाइल क्लोराइड के साथ A L C L three की उपस्थिति में कराने के ऊपर और फिर उसका हाइड्रोलिसिस कराने के ऊपर अर्थात फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया में काम करने के ऊपर हमको एल्काइल फिनाइल ईथर प्राप्त होता है। यह फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया का एक अच्छा उदाहरण है। यहाँ ध्यान रखने की बात यह है कि इसका पहला स्टेप हमको निर्जल अवस्था में काम करना होता है, अर्थात ड्राई इथाइल ईथर में काम करना होता है। एक अन्य अभिक्रिया जिसको हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के नाम से जानते हैं, इसके अंदर मोनोक्लोरोडाइइथाइल ईथर की ब्रोमो मैग्नीशियम इथाइल ग्रुप के साथ करते हैं तो हमें फिनाइल प्रोपाइल ईथर प्राप्त होता है। यह अभिक्रिया एक तरह से लोअर कार्बन से हायर कार्बन को कन्वर्ट करने में काम में ली जाती है। एक अन्य अभिक्रिया में हम देखते हैं कि यदि हम इपॉक्साइड्स को अभिक्रिया कराते हैं अर्थात इपॉक्साइड को प्राप्त करना होता है तो हमें सी डबल बॉन्ड के साथ पर ऑक्साइड अर्थात आर सी ओ ओ ओ जिसमें एक कार्बन के ऊपर डबल बॉन्ड कीटो ग्रुप और दो कार्बन दो ऑक्सीजन ग्रुप उसके पैरेलल में लगे होते हैं। इसकी बी are to की उपस्थिति में एन ओ एच के साथ या वाटर के साथ करने पर हमको इस हमको फिनॉक्साइड ग्रुप प्राप्त होता है। यही इंट्रामोलिकुलर एस एन टू रिएक्शन में हम कराएं तो हमें सेकेंडरी अल्कोहल के के ओ एच के उपस्थिति में कराने पर हमें इपॉक्साइड प्राप्त होता है। इस प्रकार हमने आज अल्कोहल, एल्काइल हैलाइड्स और अन्य फिनोलिक ग्रुप से आज हमने इपॉक्साइड और एल्का ईथर्स का बनने की अभिक्रिया देखी है। इन सभी में मुख्य रूप से एलिमिनेशन रिएक्शन और S N one S N two अभिक्रिया का देखा है। पुनः मैं विद्यार्थियों को एक बात याद दिलाना चाहता हूँ कि इस अभिक्रिया में हम प्राइमरी अल्कोहल से ही उत, सही उत्पाद प्राप्त करते हैं। सेकेंडरी और टर्शरी अल्कोहल का उपयोग करने पर या हैलाइड का उपयोग करने पर हमको एल्कीन प्राप्त होता है। आज हम इतना ही, अगले चैप्टर में हम इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखेंगे। धन्यवाद।